दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि angel broking app किस तरीके से यूज़ करते हैं, किस तरीके से आपको फंड ऐड करना है, किस तरीके से आपको स्टॉक बाय सेल करना है और किस तरीके से म्यूचुअल फंड या फिर एसआईपी में इन्वेस्टमेंट करनी है। तो ये सारी डिटेल डिस्कशन आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं angel one के ऐप के ऊपर। सबसे पहले तो आपको लॉगिन आईडी एंटर करके, पासवर्ड एंटर करके लॉगिन करना होता है। अगर आप लॉगिन आईडी से एंटर करते हो तो उसके बाद आपको सेट एम पिन का एक ऑप्शन आ जाता है, तो आप एम पिन भी वहाँ पे सेट करके रख सकते हो और बार-बार आपको पासवर्ड वहाँ पे नहीं डालना होगा, सिर्फ आप वो पिन एंटर करने के बाद आपका लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हमने सेट करके रखा है तो हम एंटर कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे आपका लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद सबसे पहले हम देखेंगे कि फ़ंड किस तरीके से ऐड करते हैं। तो यहाँ पे जो फंड का सिंबल दिखाई दे रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको फंड ऐड करना होता है। आपको अवेलेबल मार्जिन यहाँ पे दिखा देता है, टोटल मार्जिन यहाँ पे दिखाई देता है, होल्डिंग्स कितने हैं वो भी दिखाई देता है और आपने अगर Intraday ट्रेड लिया है तो कितना मार्जिन आपने यूज़ किया है ये भी यहाँ पे आपको पता चलता है। उसके बाद नीचे यहाँ पे फंड ऐड करने के लिए ऐड फंड का बटन दिया गया है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होता है। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करते हो तो सबसे पहले तो जिस भी बैंक के साथ आपने ये अकाउंट ओपन किया है, मतलब डीमैट अकाउंट ओपन करते टाइम पे जो भी बैंक आपने सिलेक्ट किया होगा वो बैंक यहाँ पे आपको दिखाई देगा। आपने दो बैंक सिलेक्ट किए हैं तो आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे कि हमारा यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो जिस भी बैंक से आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हो या फिर जिस बैंक के साथ आपका ये ट्रांजैक्शन आप करना चाहते हो वो बैंक आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद बैंक सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अमाउंट एंटर करनी होती है। जितने भी पैसे आप यहाँ पे एंटर करना चाहते हो या फिर ऐड करना चाहते हो उतनी अमाउंट आपको एंटर करनी है और उसके बाद आपको पेमेंट मेथड सिलेक्ट करना है, जैसे कि गूगल प्ले हो, गूगल पे हो गया, यूपीआई मेथड हो गया या फिर नेट बैंकिंग हो गया। तो इन तीनों में से आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हो पैसे ऐड करने के लिए। तो इस प्रकार से आपके पैसे जो डीमैट अकाउंट में ऐड हो जाएंगे आपकी बैंक से। विड्रॉल करने के लिए आपको इस विड्रॉल के ऊपर क्लिक करना होता है और जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक कर देते हो तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पे टोटल बैलेंस दिखाई देगा, उसके बाद विड्रॉल आप कितना कर सकते हो बैलेंस वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। जितना यहाँ पे विड्रॉल करने के लिए अवेलेबल फंड है उतना ही पैसा आप विड्रॉल कर सकते हो जो आपकी बैंक के अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एंटर करनी होती है जो अमाउंट है विड्रॉल की और उसके बाद यहाँ पे दो बैंक, हमने यहाँ पे दो बैंक ऐड किए, इसकी वजह से दो ऑप्शन आए हैं। अगर आप एक ही बैंक सेलेक्ट करते हो तो आपके पास एक ही ऑप्शन आएगा और उसी बैंक में आपका जो पैसा है वो क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ से आपको बैंक सेलेक्ट करना होता है और आपके पैसे उस बैंक में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि वॉच लिस्ट कैसे ऐड करनी है। तो यहाँ पे वॉच लिस्ट का जो सिंबल है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वॉच लिस्ट के ऊपर सिलेक्ट करोगे तो आपके सामने यहाँ पे पहले तो सर्च का ऑप्शन आ जाएगा, ऐड सर्च स्टॉक, मतलब सर्च कोई भी स्टॉक यहाँ पे आप कर सकते हो। ये यूनिवर्सल ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप करेंसी सर्च कर सकते हो या फिर आप सिर्फ स्टॉक सर्च कर सकते हो या फिर कमोडिटी सर्च कर सकते हो या फिर ऑप्शन सर्च कर सकते हो। यहाँ पे आप कोई भी स्टॉक सर्च कर सकते हो, भले वो ऑप्शन का हो, भले वो फ्यूचर का हो या फिर कैश का हो या फिर बीएसई या फिर एनएसई का हो। तो सारे यहाँ पे अगर आप नाम डालोगे, जैसे कि रिलायंस हमें ऐड करना है और देखेंगे कि किस तरीके से रिलायंस, ये देखिए रिलायंस, हमने अगर रिलायंस सर्च किया तो आपके सामने जैसे ही आप रिलायंस सेलेक्ट करते हो तो कैश के स्टॉक अवेलेबल हो जाते हैं, फ्यूचर के स्टॉक अवेलेबल हो जाते हैं और पूरे ऑप्शन के स्टॉक यहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। जो भी यहाँ पे कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी डिफरेंट डिफरेंट स्ट्राइक प्राइस के ऊपर। तो ये आप वहाँ पे ऐड कर सकते हो। मान लो हमें एनईसी का यहाँ पे स्टॉक ऐड करना है तो स्टॉक को सिलेक्ट करना है तो सिंबल एडेड सक्सेसफुली हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं रिलायंस का स्टॉक हमारा ऐड हो गया है। अगर आपको वॉच लिस्ट ही डिफरेंट सेक्टर की बनानी है तो आपको इस सेटिंग के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही सेटिंग के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो क्रिएट वॉच लिस्ट से आप डिफरेंट डिफरेंट वॉच लिस्ट तैयार कर सकते हो। जैसे कि हमने यहाँ पे अभी माय वॉच लिस्ट तैयार की है और बैंक के लिए अलग सी वॉच लिस्ट तैयार की है। उसी की तरह आप यहाँ पे मेटल सेक्टर के लिए, फार्मा सेक्टर के लिए, आईटी सेक्टर के लिए डिफरेंट वॉच लिस्ट तैयार कर सकते हो और यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जो भी वॉच लिस्ट आपको देखनी होगी तो उसके सामने जो स्टार है उसके ऊपर आपको सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे बैंक पे सिलेक्ट किया है तो बैंक की जो वॉच लिस्ट होगी आपके सामने अवेलेबल हो जाएगी। वापस से अगर आपको जो माय वॉच लिस्ट है वो करनी है तो स्टार के ऊपर सिलेक्ट करना है, येस करना है। तो पीछे जाके देखोगे तो जो माय वॉच लिस्ट है उसमें जो स्टॉक है वो आपको दिखाई देने लग जाएंगे। अब ये तो हो गई वॉच लिस्ट। अब स्टॉक बाय करने के लिए क्या करना है, जो भी स्टॉक आपको बाय करना है वॉच लिस्ट में ऐड किया हुआ स्टॉक अगर आपको बाय करना है तो स्टॉक के ऊपर सिलेक्ट करना है। जैसे ही स्टॉक के ऊपर आप सिलेक्ट कर देते हो आपके सामने यहाँ पे बाय और सेल का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप बाय भी कर सकते हो और सेल भी कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देता है कि ऑप्शन चेन डेटा, अगर आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शन चेन का डेटा दिखाई देगा। मतलब अगर एफएनओ का स्टॉक है तो उसके कॉल ऑप्शन क्या भाव पे चल रहे हैं, कितने चेंजेस उसमें हो गए हैं, ओआई डेटा में कितना चेंजेस है, ये सब आपको दिखाई देगा। पुट ऑप्शन का भी डेटा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है। यहाँ से आप एक्सपायरी सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि नवंबर की एक्सपायरी का डेटा देखना है, दिसंबर की एक्सपायरी का डेटा देखना है या फिर जनवरी की एक्सपायरी का डेटा देखना है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो। पीछे जाने के बाद आपको यहाँ पे पता चलेगा कि चार्ट कैसे देखने हैं। चार्ट के ऊपर आप अगर सिलेक्ट करते हो तो उस पर्टिकुलर स्टॉक का चार्ट आपके सामने दिखाई देगा। ये देख सकते हैं आप, चार्ट ओपन हो गया है बी एच ई एल का। किस तरीके से हम यहाँ पे चार्ट की सेटिंग कर सकते हैं वो भी देखेंगे। ये जो चंद्रमा का सिंबल दिखाई दे रहा है, ये नाइट मोड अगर करना हो, जैसे कि ये ब्लैक हो गया पूरा, अगर ये फिर से हम कर देते हैं ये तो पूरा वाइट हो गया। तो वाइट बैकग्राउंड हमेशा अच्छा रहता है देखने के लिए भी और ट्रेड आपको आसानी से यहाँ पे पता चलते हैं। उसके बाद यहाँ से आप टाइम चेंज कर सकते हो, यहाँ से आप कैंडल सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे आप इंडिकेटर सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर अगर आप स्टॉक के ऊपर लगाना चाहते हो, आर एस आई हो गया या फिर बॉलिंजर बैंड हो गया या फिर सुपर ट्रेंड हो गया, तो यहाँ से आप इंडिकेटर सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मूविंग एवरेज हो गया। तो हम यहाँ करें, हमको आपको सिर्फ क्या करना है, टाइप करना है moving average. Moving average exponential अगर आप जैसे टाइप करते हो तो यहाँ पे आपको लेंथ सिलेक्ट करनी होती है, जैसे कि 50 डे मूविंग एवरेज हो गया, 10 डे मूविंग एवरेज हो गया, 20 डे मूविंग एवरेज हो गया। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होता है और बस ओके के ऊपर क्लिक करना होता है। हम अभी 9 पे ही रखते हैं, तो जैसे ही आप देख सकते हो कि ये पर्पल कलर की लाइन आ गई है जो 9 डेज़ की मूविंग एवरेज हमें इंडिकेट कर रही है। टेम्पलेट अगर आप बनाना चाहते हो तो टेम्पलेट बना सकते हो, यहाँ से आप सेव भी कर सकते हो। जो भी आपने यहाँ पे इंडिकेटर का पूरा सेट कर, करके रखा है तो उसको आप सेव करने के लिए सेव के ऊपर अगर क्लिक करोगे तो उसको आप नाम देके यहाँ पे सेव भी कर सकते हो जो भी आपने सेटअप यहाँ पे बनाया है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो यहाँ से। तो स्क्रीनशॉट लेके अगर किसी दोस्त को आपको भेजना है या फिर सेव करके रखना है कि ऐसा ऐसा सेटअप बनाए, चार्ट पैटर्न बनाए, तो ये भी आप यहाँ पे कर सकते हो। तो उसके बाद ये जो छोटा सा एरो दिखाई दे रहा है तो उसको अगर आप सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टूल्स मिल जाएंगे। जैसे कि आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है तो यहाँ पे आप कर सकते हो, आपको कुछ लिखना है तो इस स्टॉक के ऊपर लिख सकते हो। यहाँ पे आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट अगर कोई पैटर्न बनाने हो तो यहाँ से आप ये टूल बार यूज़ करके वो पैटर्न बना सकते हो और स्टॉक के ऊपर ट्रेड लेने की कोशिश कर सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पे ही आपको बाय और सेल का बटन दिया गया है, मतलब चार्ट देखकर ही डायरेक्ट आप यहाँ से बाय कर सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पे बाय के ऊपर क्लिक कर देंगे तो जैसे ही आप बाय के ऊपर क्लिक करेंगे ये आपको ले जाएगा बाइंग की विंडो पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे बी एच ई एल का स्टॉक दिखाई दे रहा है, करंट प्राइस दिखाई दे रहा है, एन ई सी और बी एस ई का एक्सचेंज दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको normal order, stop loss order और रोबो ऑर्डर, तीन ऑर्डर मिलते हैं जो कि आपको एंटर करने होते हैं। नॉर्मल ऑर्डर में आपको सारी चीज़ें मैन्युअली करनी पड़ती है, जैसे कि क्वांटिटी एंटर करनी होती है, प्राइस एंटर करनी होती है, प्रोडक्ट टाइप आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हो, मार्जिन, डिलीवरी या फिर इंट्राडे। आप इंट्राडे में ट्रेड करना चाहते हो तो इंट्राडे सिलेक्ट करते हो, मार्जिन सिलेक्ट करते हो तो आप मार्जिन यूज़ करके, मतलब मान लो आपके पास सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये है और आप एक लाख रुपए का ट्रेड लेना चाहते हो, तो अगर आप मार्जिन सिलेक्ट करते हो तो angel one आपको बचे हुए पचहत्तर हज़ार रुपये देता है, लेकिन इसके लिए आपसे इंटरेस्ट चार्ज करता है। वो इंटरेस्ट कितना है यहाँ पे Zero point zero four nine percent per day. मतलब अगर आप कैलकुलेट करते हो इसे तो लगभग 18 परसेंट ईयरली का आपको यहाँ पे इंटरेस्ट देना पड़ता है, जो भी आप यहाँ पे स्टॉक मार्जिन सिलेक्ट करके बाय करते हो। आप पच्चीस हज़ार रुपये आपके पास है, आप पचहत्तर हज़ार रुपये angel one से ले रहे हो तो उस पचहत्तर हज़ार के ऊपर आपको इतना इंटरेस्ट देना होगा। लेकिन ये दो धारी तलवार है दोस्तों, क्योंकि अगर आपका ट्रेड गलत हो गया तो आपको लॉस हो सकता है, प्लस आपको इंटरेस्ट भी पे करना है। लेकिन अगर आप पॉजिटिव में चले गए, आपका ट्रेड अच्छे तरीके से आपके डायरेक्शन में चला गया, तो आपको यहाँ पे फ़ायदा भी हो सकता है। तो मार्जिन या फिर intraday दोनों भी सिलेक्ट करना है और एक्स्ट्रा लेवरेज यूज़ करके आपको ट्रेड करना है तो आपका एनालिसिस प्रॉपर होना चाहिए। delivery अगर आप सिलेक्ट करते हो तो नॉर्मल आपको जितने भी क्वांटिटी बाय करते हो उतने यहाँ पे पैसे देने पड़ेंगे। जैसे कि एक क्वांटिटी के लिए बहत्तर रुपये दस पैसे, जो कि अभी करंट प्राइस चल रहा है। वही मार्जिन अगर Use करते हो तो अट्ठाईस रुपये में आप स्टॉक तो बाय कर लोगे, क्वांटिटी भी यहाँ पे एक्स्ट्रा बाय कर लोगे, लेकिन आपको इंटरेस्ट यहाँ पे देना पड़ेगा। Intraday में भी आपको हज़ार क्वांटिटी के लिए चौदह हज़ार यहाँ पे पे करने होंगे। मार्जिन में उससे भी कम लगते हैं, लेकिन आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है, ये आपको ध्यान में रखना है। फिलहाल क्या करेंगे हम, delivery में आपको एक स्टॉक बाय करके दिखाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से बाय करना है। यहाँ पे लिमिट और मार्केट दिया गया है। लिमिट अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे हम प्राइस सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि 71.90 चल रहा है, मुझे बाय करना है सेवेंटी, अ, 71.50 पे, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे लिमिट सिलेक्ट करने के बाद 71.50 पे ऑर्डर हमारा लगा दूंगा। अगर मुझे करंट मार्केट जो प्राइस चल रहा है उसके ऊपर ही बाय करना है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे मार्केट के ऊपर सिलेक्ट करूँगा, तो जो भी मार्केट प्राइस होगा उसके ऊपर मेरा ये स्टॉक बाय हो जाएगा। उसके साथ साथ यहाँ पे वैलिडिटी डे और आईओसी है। डे वैलिडिटी का मतलब होता है अगर मैंने लिमिट ऑर्डर लगाया है और मेरा ऑर्डर शाम साढ़े तीन बजे तक एग्जीक्यूट नहीं होता है तो वो ऑर्डर साढ़े तीन बजे तक वैलिड रहेगा और साढ़े तीन बजे के बाद कैंसिल हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे आईओसी अगर सिलेक्ट करता हूँ और मैंने लिमिट ऑर्डर लगाया है एक रुपये नीचे का और मार्केट में वो ऑर्डर अवेलेबल ही नहीं है तो ऑर्डर वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि किस तरीके से हमें यहाँ पे वैलिडिटी सिलेक्ट करनी है। उसके बाद हम यहाँ पे बाय के ऊपर क्लिक करेंगे, मार्केट के ऊपर ही बाय कर लेते हैं। बाय के ऊपर क्लिक करने के बाद कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद आप रीडायरेक्ट हो जाओगे ऑर्डर्स में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑर्डर्स में आपका जो, अ, एग्जीक्यूट हो गया हुआ ऑर्डर आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको पेंडिंग ऑर्डर्स और पोजीशंस दो चीज़ें दिखाई देती है। पेंडिंग ऑर्डर्स क्या होता है, जो भी आप लिमिट ऑर्डर लगाते हो और आपकी ऑर्डर अभी एग्जीक्यूट नहीं हुई है वो ऑर्डर आपको पेंडिंग्स में दिखाई देगी, और जो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गई है वो आपको यहाँ पे एग्जीक्यूटेड और रिजेक्टेड ऑर्डर में दिखाई देगी। जैसे कि आप देख सकते हैं बी एच ई एल का हमने यहाँ पे ऑर्डर प्राइस डाला था, एग्जीक्यूटेड क्वांटिटी, एग्जीक्यूटेड delivery में हमने लिया था और किस प्राइस पे लिया था, ये सारी चीज़ें हमें एग्जीक्यूट में दिखाई दे रही है।
अगर यहाँ पे आपको पोजीशंस देखनी है, प्रॉफिट एंड लॉस कितना हो रहा है ये देखना है तो पोजीशंस में जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बी एच ई एल का नेट क्वांटिटी वन है, एवरेज प्राइस हमारा था seventy two point zero five, current price चल रहा है सेवेंटी टू रुपीज़, मतलब यहाँ पे नेट लॉस हमें हो रहा है ज़ीरो पॉइंट टेन पैसे का। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। यही स्टॉक आपको अगर सेल करना है तो पोजीशंस में सिलेक्ट करना होगा। पोजीशन में सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे तीन चीज़ें कर सकते हो, या तो सेल कर सकते हो, या तो और ऐड कर सकते हो। अगर इंट्राडे में आप बाय करते हो तो कन्वर्ट कर सकते हो उसे डिलीवरी में, या फिर stop-loss लगा कर भी यहाँ पे आप वेट कर सकते हो। एग्जिट करने के लिए हम देखेंगे कि किस तरीके से एग्जिट करना है। एग्जिट के ऊपर क्लिक करना है। एग्जिट के ऊपर क्लिक करने के बाद वही आपसे पूछा जाएगा ऑर्डर टाइप, मार्केट पे एग्जिट करना है या फिर लिमिट लगा के आपके प्राइस के ऊपर एग्जिट करना है, ये आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे क्वांटिटी एंटर करनी होती है। अगर आप सौ क्वांटिटी बाय करते हो और आप पचास क्वांटिटी बेचना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्वांटिटी सिलेक्ट उतनी कर सकते हो। आप पूरी क्वांटिटी भी सेल कर सकते हो, ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड होता है कि आप कितनी क्वांटिटी सेल करोगे। और यहाँ पे आपको प्राइस सिलेक्ट करना होता है और उसके बाद ये एग्जिट का बटन क्लिक करना होता है। जैसे ही आप एग्जिट का बटन क्लिक करोगे, अगर वो मार्केट सिलेक्ट करते हो तो डायरेक्टली ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, और अगर लिमिट सिलेक्ट करते हो तो वो ऑर्डर पेंडिंग रहेगा और आपकी प्राइस आने के बाद वो एग्जिट हो जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पे रिसर्च वर्कआउट होता है। ये जो रिसर्च का बटन है, रिसर्च के ऊपर आप अगर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको स्टॉक के लिए एडवाइस मिलता है, बाइंग और सेलिंग के लिए, इंट्राडे के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए, जो भी स्टॉक का एडवाइस होगा इनकी जो टीम है वो आपको यहाँ पे अवेलेबल करके देती है। उस स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो या इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हो। उसके बाद एक्सटर्नल सर्विस में अगर आप जाते हो तो आपको सेंसिबल, स्मॉल केस और स्ट्रीक यूज़ करने के लिए मिलता है, जो कि angel one के लॉगिन के साथ ही आप उसमें भी लॉगिन कर सकते हो। तो सेंसिबल में आप ऑप्शन स्ट्रेटजीज बना सकते हो और उसके ऊपर काम कर सकते हो। स्मॉल केस में आप बास्केट तैयार कर सकते हो डिफरेंट सेक्टर की या फिर, अ, डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक की बास्केट तैयार करके वहाँ से डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और स्ट्रीक में आप जो आपकी स्ट्रेटजीज है वो बैक टेस्ट करने के लिए वो स्ट्रीक का यूज़ आप कर सकते हो। तो ये तीन चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। पोर्टफोलियो पे अगर आप क्लिक करते हो तो जो भी स्टॉक आपने होल्डिंग के लिए लिया है वो आपको यहाँ पे इक्विटी सेक्शन में दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि, अ, हमने अभी ये बी एच ई एल का स्टॉक लिया, आदित्य बिरला फैशन का हमारे पास स्टॉक पड़ा है, गो एक्सिस गोल्ड ई टी एफ हमारे पास पड़ा है। तो ये सारा पूरा जो अनरियलाइज गेन है, अनरियलाइज गेन क्यों है? क्योंकि हमने अभी तक ये बेचा नहीं है, इसकी वजह से ये अनरियलाइज गेन में दिखाई दे रहा है। तो करंट वैल्यू इन्वेस्टेड और, अ, इन्वेस्टेड वैल्यू और करंट वैल्यू आपको दिखाई देगी। उसके बाद आप एफ एन ओ में जो भी पोजीशन लेते हो तो आपको एफ एन ओ में दिखाई देगी। कमोडिटीज़ की पोजीशन आप देख सकते हो, करेंसी की पोजीशन देख सकते हो, म्यूचुअल फंड और बॉन्ड की पोजीशन भी आप यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद ये जो तीन डॉट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं उसके ऊपर आप अगर क्लिक करोगे तो आप यही से म्यूचुअल फंड में भी डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हो। जैसे कि म्यूचुअल फंड के ऊपर आप सिलेक्ट करते हो, म्यूचुअल फंड के ऊपर सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एंजल बी का जो इनका एप्लीकेशन है वो भी आप डाउनलोड करके वहाँ पे भी आप म्यूचुअल फंड बाय कर सकते हो, या फिर यहाँ पे लमसम और एसआईपी के ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे जो भी अवेलेबल म्यूचुअल फंड्स हैं, या फिर यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हो कौन-कौन से म्यूचुअल फंड में आपको इन्वेस्ट करना है या फिर देखना है। उसके बाद आपको म्यूचुअल फंड सिलेक्ट करना होता है। यहाँ से आप लमसम या फिर एसआईपी सिलेक्ट करते हो, minimum amount of investment select करते हो और प्रोसीड करते हो। उसके बाद आपकी जो उस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में वन टाइम इन्वेस्टमेंट या फिर एसआईपी शुरू हो जाएगी। अगर आप प्रोसीड करते हो, मान लो मुझे लमसम इन्वेस्टमेंट करनी है और मैं प्रोसीड कर देता हूँ, तो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स देखने के लिए मिलेगी। अमाउंट आप यहाँ से एडिट कर सकते हो, बैंक डिटेल्स आपके मिल जाएंगे और सबमिट करने के बाद आपका वन टाइम इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। सेम तरीके से आप यहाँ पे एसआईपी भी कर सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे स्कीम आपको सर्च करने के लिए इक्विटी स्कीम, डेप्ट स्कीम, बैलेंस स्कीम और टैक्स सेविंग, सेविंग स्कीम के बारे में भी पता चलेगा। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे GTT order किस तरीके से आप इसमें लगा सकते हो। ट्रेड में जाना है और यहाँ पे आप GTT order के ऊपर सिलेक्ट करना है। जैसे ही GTT order के ऊपर आप सिलेक्ट करते हो तो क्रिएट GTT करना है। GTT order एक साल के लिए वैलिड रहता है। जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि हम ये ऑर्डर अगर डे वैलिडिटी सिलेक्ट करते हो तो एक दिन के लिए वैलिड रहता है, वैसे ही यहाँ पे GTT order एक साल के लिए वैलिड रहता है। तो स्टॉक सिलेक्ट करना होता है आपको, जहाँ पे भी आपको करना है, जैसे कि हम कैश में करना चाहते हैं रिलायंस में, तो सिलेक्ट करना है, क्वांटिटी प्लेस करनी है, ट्रिगर प्राइस प्लेस करनी है, लिमिट प्राइस प्लेस करनी है और यहाँ पे डिलीवरी और मार्जिन सिलेक्ट करके आप GTT order place कर सकते हो। उसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे स्टॉक में एसआईपी कैसे की जाती है। यहाँ पे स्टॉक एसआईपी के ऊपर सिलेक्ट करना है, ओके करना है और यहाँ पे आप बास्केट बना सकते हो। मतलब जो भी आप बास्केट क्रिएट करना चाहते हो, सेक्टर वाइज होगा या फिर आपके फेवरेट स्टॉक के वाइज होगा, उस की बास्केट आप तैयार कर सकते हो। क्रिएट बास्केट अगर आप करोगे तो उसमें आपको स्टॉक ऐड करने होते हैं। जो भी स्टॉक आप ऐड करोगे, जितनी भी क्वांटिटी के लिए ऐड करोगे, उसमें वो आपकी इन्वेस्टमेंट होती जाएगी। टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद प्लेस ऑर्डर करना होता है। प्लेस ऑर्डर जब भी आप करोगे उसके लिए आपको डेट सिलेक्ट करनी होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितनी अमाउंट उस बास्केट में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, फ्रीक्वेंसी क्या रखना चाहते हो, पीरियड्स कितना रखना चाहते हो, स्टार्ट डेट क्या होगी और एंड डेट क्या होगी। ये सारी चीज़ें आपको अपडेट करनी होती है और उसके बाद आपको बास्केट क्रिएट करके ऑर्डर प्लेस करनी होती है। और आपका जो बास्केट है वो हर मंथली अगर फ्रीक्वेंसी रखते हो तो हर मंथ दस हज़ार रुपये की उस बास्केट में के स्टॉक आपके बाय हो जाएंगे, या फिर आप वीकली रखते हो तो वीकली उतनी अमाउंट आपकी उस बास्केट में इन्वेस्ट हो जाएगी और आपके जो पैसे हैं वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे एसआईपी में इन्वेस्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो स्टॉक में भी। उसके बाद यहाँ पे आप आईपीओ में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, डायरेक्टली आईपीओ अप्लाई कर सकते हो। आईपीओ के ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी आईपीओ की। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको दिखाई देगी, जैसे कि पेटीएम का आईपीओ अभी यहाँ पे ओपन है, अप्लाई यहीं से करना है, नो मोर करना है तो उसके ऊपर जाके आप देख सकते हो कि क्या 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 इनके डिटेल है, फाइनेंशियल है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने मिलती है और आप यहीं से आईपीओ अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको फंडामेंटल्स देखने हैं किसी स्टॉक के, तो स्टॉक के ऊपर सिर्फ क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस है स्टॉक की, यहाँ पे ओपन प्राइस है, हाई प्राइस है, लो प्राइस है, लोअर सर्किट और अपर सर्किट के बारे में पता चलता है। उसके बाद यहाँ पे टेक्निकल्स आप देख सकते हो, टेक्निकल्स में आप चार्ट देखते हो या, या फिर ईएमए कहाँ पे है, उसके बाद आरएसआई कहाँ पे है, एमएसीडी कहाँ पे है, एसएमई कहाँ पे है और ऑसिलेटर कहाँ पे दिखा रहा है, बुलिश कितने लोग हैं, बेरिश कितने लोग हैं, ये सारी चीज़ें आपको टेक्निकल्स में पता चलती हैं। डेरिवेटिव्स का डेटा देखना है तो पूरा हायर हाईएस्ट बिल्डअप कौन से पुट के है ऊपर है, कौन से स्टॉक के, कौन से कॉल के ऊपर है, पुट कॉल रेशो क्या है, ये सारी चीज़ें, शॉर्ट कवरिंग कहाँ पे आने वाली है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चलती है। यहाँ से आप एक्सपायरी भी चेंज कर सकते हो। फंडामेंटल्स देखने के लिए आपको फंडामेंटल्स के ऊपर क्लिक करना है तो क्वालिटी यहाँ पे स्टॉक की पता चलती है, वैल्यूएशन यहाँ पे पता चलते हैं, फाइनेंशियल ट्रेंड पता चलता है, नेट सेल कितना किया है, पैट कितना आया है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चलती है। उसके बाद स्टॉक की इंडस्ट्री कौन सी है, मार्केट कैपिटल कौन सा है, PE ratio, price to book value या फिर इबिटा कितना आया है, कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, सेल्स कितना है, पीईजी रेशो कितना है, ये सारे फंडामेंटल्स आपको स्टॉक के ऊपर सिलेक्ट करने के बाद मिल जाते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे स्टॉक के बारे में पता कर सकते हो और उस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो फिलहाल तो इतना ही दोस्तों, I hope आपको समझ में आ गया होगा कि angel one यानी कि angel broking, इसका नाम चेंज होके angel one हो गया है अभी, उसका यूज़ कैसे करना है, स्टॉक में बाइंग और सेलिंग कैसे करना है, इसमें डिटेल जानकारी इस वीडियो में हमने आपको दी है। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।